Hello guys, my name is Deepmala and welcome to my channel. Friends, हम प्रीवियस क्वेश्चंस करेंगे। ये 2016 का पेपर है विज्ञान का, तो मैं प्रीवियस सारे क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आऊँगी, सारे question paper. और फिलहाल हम इसमें ऑब्जेक्टिव और वेरी शॉर्ट देखेंगे। जैसा कि आपको पता है ये विज्ञान का 25 नंबर का पेपर होगा, 5 इसमें ऑब्जेक्टिव आएंगे, 6 वेरी शॉर्ट और 7 शॉर्ट जो कि 2 नंबर के होंगे। बाकी वेरी शॉर्ट और जो ऑब्जेक्टिव है वो एक एक नंबर का ही होगा, तो इससे पाँच पच्चीस नंबर हो जाते हैं। 25 नंबर का पूरा पेपर होगा। ये 2016 का पेपर आज हम करने वाले हैं और जो इसमें शॉर्ट क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं, अपने क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, प्राकृतिक चयनवाद प्रतिपादित किया। प्राकृतिक चयनवाद प्रतिपादित किया किसने किया? डार्विन द्वारा, ग्रेगर जॉन मेंडल द्वारा, जगदीश चंद्र बोस द्वारा या लेमार्क द्वारा। फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा आ, डार्विन द्वारा। प्राकृतिक चयनवाद डार्विन द्वारा प्रतिपादित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से सांद्रण विधि नहीं है। इनमें से, इन चारों में से कौन सी विधि सांद्रण विधि नहीं है? फेन प्लवन विधि, चुंबकीय पृथक्करण विधि, निस्तापन विधि या गुरुत्वीय पृथक्करण विधि। फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा स, निस्तापन विधि। कांच की छड़ को रेशम से रगड़ने पर छड़ में आवेश आ जाता है। कौन सा आवेश आ जाता है? धन आवेश, ऋण आवेश या दोनों आवेश या कोई भी नहीं। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा हमारा आ, यानी कि धन आवेश। अगला क्वेश्चन जो आया था पेपर में, आवर्त सारणी में किसी समूह में ऊपर से नीचे जाने पर क्या होता है? आयनिक त्रिज्या घटती है, सुचालकता घटती जाती है, घनत्व घटता जाता है या धात्विकता बढ़ती जाती है। फ्रेंड्स आवर्त सारणी में किसी भी समूह में ऊपर से नीचे आने पर जो हमारी जो धात्विकता होती है, धात्विकता बढ़ती जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, रुधिर का थक्का बनने वाली रुधिर कर्णिका का नाम है? लाल रुधिर कर्णिका, श्वेत रुधिर कर्णिका, प्लेटलेट्स या इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स जो रुधिर का थक्का बनाती हैं वो रुधिर कर्णिका प्लेटलेट्स कहलाती है। क्या कहलाती है? प्लेटलेट्स। आंसर इसका बाई ही है, प्लेटलेट्स। चलिए वेरी शॉर्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा आया था क्वेश्चन। दिस्त धारा किसे कहते हैं? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन कभी-कभी रिपीट करते हैं पेपर में, इसलिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन आए हुए हैं उनको हम देख लें एक बार। चलिए देखते हैं क्या है दिस्त धारा। जिस धारा की दिशा और माप में परिवर्तन नहीं होता है उसे दिस्त धारा कहते हैं। जिस धारा की दिशा और माप में परिवर्तन नहीं होता है उसको दिस्त धारा कहते हैं। सर्वाहारी जंतु किसे कहते हैं? सर्वाहारी जंतु आपको पता ही होगा, सर्वाहारी जो मांसाहारी और शाकाहारी दोनों प्रकार का भोजन कर सकते हैं और कर लेते हैं उन्हीं को सर्वाहारी जंतु कहते हैं। जैसे सर्वाहारी जंतु मानव। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अयस्क के सांद्रण के दौरान गुरुत्वीय पृथक्करण विधि द्वारा किस प्रकार की अशुद्धियों को दूर करते हैं? जो अयस्क के सांद्रण के दौरान जो गुरुत्वीय पृथक्करण विधि है उसके द्वारा किस प्रकार की अशुद्धि को दूर करते हैं? तो दूर करने के लिए जिनका घनत्व उनकी अशुद्धियों से ज़्यादा होता है, जिनका घनत्व उनकी अशुद्धियों से ज़्यादा होता है, इस विधि द्वारा इस प्रकार की अशुद्धियों को दूर करते हैं।
फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारा एड्स। एड्स का पूरा नाम क्या है? तो एड्स का पूरा नाम है acquired immuno deficiency syndrome. Friends, नाम बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, कई बार पूछे जाते हैं, तो आप ये जो फुल फॉर्म्स होती हैं उसको अच्छे से पढ़ के जाइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चुंबकीय बल रेखाओं की दो प्रमुख विशेषताएं लिखिए। चुंबकीय बल रेखाओं की दो प्रमुख विशेषताएं पूछी हैं। पहली तो हो गई ये समांतर बल रेखाएं हैं, और दूसरी है ये हमेशा एन टू एस जाती हैं। कौन कौन सी दो विशेषताएं हो गई? ये समांतर बल रेखाएं हैं और ये हमेशा एन टू एस जाती हैं, नॉर्थ टू साउथ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है ये। फ्रेंड्स वेरी शॉर्ट हम कर लेंगे इसमें और ऑब्जेक्टिव कर लिए हैं, शॉर्ट जो है हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक एम्पियर से क्या तात्पर्य है? एक सेकंड में प्रवाहित विद्युत आवेश की जो मात्रा होती है उसको एक एम्पियर कहते हैं। एक सेकंड में प्रवाहित विद्युत आवेश की मात्रा को एक एम्पियर कहा जाता है। आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और अच्छे से आप लोग पढ़ाई कीजिए। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.